HMA Agro Industries Limited का आ रहा है आईपीओ। क्या है इस आईपीओ के related positives, negative, valuation, important dates, कुछ ऐसे पॉइंटर्स जो आपको कोई भी नहीं बताएगा, सब कुछ मिलेगा आपको सिंगल वीडियो में। शुरू करते हैं कंपनी के एकदम बेसिक पॉइंटर्स से रिलेटेड। 2008 में कंपनी इंकॉर्पोरेट हुई थी। कंपनी का मेजर रेवेन्यू आता है बफेलो मीट को एक्सपोर्ट करके। ऑलमोस्ट 90% के ऊपर का रेवेन्यू इसी सेगमेंट से आता है। इसके अलावा बाकी सारे सेगमेंट होते हैं नेचुरल प्रोडक्ट्स, वेजिटेबल्स, सीरियल्स। अगर हम बात करें जितना भी एक्सपोर्ट होता है बफेलो मीट इंडिया से, बाय the way India भी one of the highest exporter है बफेलो मीट का, उसमें से 10% एक्सपोर्ट करता है यही कंपनी। मतलब ये इंडिया की one of the largest exporter होने वाली है फ्रोजन बफेलो मीट के प्रोडक्ट के लिए। अगर हम आईपीओ के रिलेटेड इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें, ट्वेंटिएथ ऑफ जून को आईपीओ स्टार्ट होगा, ट्वेंटी थर्ड को क्लोज होगा, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून को अलॉटमेंट मिल जाएगा, रिफंड स्टार्ट हो जाएंगे थर्टीएथ ऑफ जून से, शेयर्स मिलेंगे थर्ड को जुलाई, लिस्टिंग होगी फोर्थ ऑफ जुलाई को। ये हो गए सारे के सारे इंपॉर्टेंट डेट्स। अगर हम लॉट साइज की बात करें तो 25 शेयर्स का एक लॉट होगा, 14,625 रुपीस का एक लॉट होने वाला है। अगर हम HNI स्मॉल कैटेगरी में बात करें तो वहां पे हमें 14 लॉट्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा और HNI बड़ी कैटेगरी के लिए हमें अप्लाई करना पड़ेगा 69 लॉट्स के लिए। आईपीओ का साइज काफी छोटा है, 480 करोड़ का आईपीओ का साइज है, जिसमें से 150 करोड़ से फ्रेश इशू, बैलेंस 330 करोड़ का है ओएफएस। ये आईपीओ कम एक मेजर पार्ट होने वाला है ओएफएस, इस पॉइंट को हमें ध्यान में रखना पड़ेगा। एनएसई बीएसई दोनों पे लिस्टिंग होने वाली है। 555 से लेके 585 का है प्राइस बैंड। ऑब्वियसली हमें कट ऑफ प्राइस या फिर 585 के प्राइस को चूज करना पड़ेगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट वैल्यूएशन पॉइंटर्स से रिलेटेड। अगर हम बात करें एवरेज ईपीएस की तो 18.83 का है। एवरेज रिटर्न ऑन नेटवर्थ आती है 28.78% की। प्राइस टू बुक वैल्यू निकल के आती है 6.14 की, जो ओके ओके हो जाती है। फाइनेंशियल्स में भी नजर डाल देते हैं। अगर हम टोटल एसेट्स पे नजर डालें तो 2019 से देखिए कंप्लीट फाइनेंशियल्स एक स्टैंडर्ड तरीके से चल रहे हैं। 2019 में अच्छे थे, एक डिप आया, नेक्स्ट ईयर यानी कि 2021 का थोड़ा नॉर्मल था एंड 2022 में जस्ट आईपीओ से पहले हमें एक अच्छा बाउंस बैक देखने को मिला है। टोटल एसेट्स 549 करोड़ से बढ़ते हुए अभी 856 करोड़ पे पहुंच गए। बट हाँ, फाइनेंशियल्स में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है कि इनकी बोरोइंग्स भी रेगुलरली काफी मेजर अमाउंट से बढ़ रही है, जिसे हमें ध्यान रखना पड़ेगा। टोटल रेवेन्यू 2019 में था 2700 करोड़ के ऊपर का, नेक्स्ट ईयर 2400 करोड़ पे डिप मारा था, 2021 में वापस से 1700 करोड़ पे डिप मारा था एंड फाइनली 2022 में 3100 करोड़ के ऊपर का पहुंच गया है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 31 करोड़ था 2019 में, next year 45 crore, next year 71 crore and 2022 में 117 करोड़ था profit after tax. Growth steady हमें देखने को मिल रही है। नेटवर्थ 141 करोड़ से बढ़ते हुए 374 करोड़ पे पहुंच गई है, पर एट द सेम टाइम जो टोटल बोरोइंग्स है वो भी 131 करोड़ से बढ़ते हुए 330 करोड़ पे पहुंच गई है। बोरोइंग्स का फिगर भी डबल से ज्यादा हुआ है, जो एक नेगेटिव पॉइंट है जिसे हमें ध्यान रखना पड़ेगा। फाइनेंशियल्स हमें on the face of it अच्छे लग रहे हैं, जो एक पॉजिटिव पॉइंट है।
इस कंप्लीट आईपीओ के अगर हम पॉजिटिव्स की बात करें तो इसके फाइनेंशियल्स हो जाते हैं जो अच्छे हैं, वैल्यूएशंस ओके ओके है। नेगेटिव की बात करें तो सबसे बड़ा नेगेटिव होता है कि इस कंपनी के अगेंस्ट में और कंपनी के प्रमोटर के अगेंस्ट में बहुत सारे केसेस पेंडिंग है, क्रिमिनल केसेस पेंडिंग है, इनकम टैक्स के केसेस पेंडिंग है, जो इस आईपीओ के लिए एक बड़ी रिस्क हो जाती है। ऑल्दो जब हम फाइनेंशियल्स को चेकआउट करते हैं या फिर जो डिस्क्लोजर्स है उसे चेकआउट करते हैं, वहां पे इसके जो कंटिंजेंट लायबिलिटी का फिगर है वो ठीक ठाक दिखा रहा है, पर जब आप केस में फंसते हो आपको भी पता है, मुझे भी पता है कितना भी बड़ा हो सकता है उसका फिगर, और ये हमारे लिए एक बड़ा नेगेटिव हो जाता है। ऑब्जेक्ट ऑफ द इशू है वर्किंग कैपिटल की requirement and general corporate purpose. अब मेरे फाइनल ओपिनियन पे जाए उससे पहले अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगे। अगर आप मेंबरशिप ज्वाइन करके एजुकेशन बढ़ाना चाहते हैं अपनी और देखना चाहते हैं कुछ एडिशनल चीजों को सीखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के पास में आपको ज्वाइन बटन मिल जाएगा। देखिए मेरी फाइनल ओपिनियन इस कंप्लीट आईपीओ के बारे में है बहुत सिंपल। मैं पर्सनली इस आईपीओ को अवॉइड कर रहा हूं। देखिए अवॉइड करने का रीजन क्या है, मैं वैल्यूएशन पॉजिटिव नेगेटिव्स की बात ही नहीं करूंगा। मेरा सिंपल सा रीजन यह है कि इस कंपनी का मेजर बिजनेस है बफेलो मीट के रिलेटेड। ऑल्दो काफी सारे स्पेकुलेशन चल रहे हैं बाकी मीट के रिलेटेड भी, पर कंपनी का जस्टिफिकेशन ये कि हम सिर्फ मेनली काम करते हैं बफेलो मीट में, मैं उस लफड़े में पड़ना ही नहीं चाहता। मेरा पर्सनल माइंडसेट ये है कि अगर एक ऐसा बिजनेस है जिसका सारा का सारा रेवेन्यू आ रहा है बफेलो की मीट से, मैं उसको प्यार से अवॉइड कर दूंगा। अगर देखिए यहां पे आपका खुद का डिसीजन होता है, ये ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है कि यार बफेलो का मीट का बिजनेस है तो हम इसमें अप्लाई नहीं कर सकते। वो आपका माइंडसेट है, आपके रूल से, आपके कंडीशन से। हो सकता है इसमें लिस्टिंग गेन मिल जाए, फिर बाद में ये मत बोलना कि अनंत लिस्टिंग गेन मिल गया काश हम अप्लाई कर देते। करना है आप अपनी खुद की स्टडी कीजिए, फाइनेंशियल एडवाइजर कंसल्ट कीजिए, अप्लाई कीजिए। मेरा पर्सनल माइंडसेट क्या था वो मैंने आपको बता दिया, ये मेरा स्टैंड है। हो सकता है आप मेरे स्टैंड से ना बिलीव करें या जो मेरा माइंडसेट है वो आपका माइंडसेट ना हो, and it is absolutely okay. हर एक इंडिविजुअल यूनिक है और हर एक इंडिविजुअल का माइंडसेट अलग हो सकता है। क्या ग्रे मार्केट प्रीमियम है मैं उसकी बात ही नहीं करूंगा क्योंकि मुझे वहां पे जाना ही नहीं है। मेरा पर्सनल माइंडसेट तो यहीं पे स्टॉप हो जाता है कि यार अगर बफेलो मीट से सारा रेवेन्यू आ रहा है मैं उसे प्यार से अवॉइड कर दूंगा। मार्केट में मेरे लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज और पैसा कमाने के लिए बहुत सारी चीजें ऑलरेडी अवेलेबल है, मैं वहां से आराम से मेरा पैसा कमा सकता हूं, मुझे यहां से पैसा नहीं कमाना। आपको कमाना है, आप अपनी स्टडी आगे कर सकते हैं। आई होप आप समझ रहे हो मैं क्या यहाँ पे डिस्कस करने की कोशिश कर रहा हूँ। Happy learning and I will see you very soon. Video अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। अगर आपकी ओपिनियन कुछ और है या फिर जो भी आपकी ओपिनियन है कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा। Happy learning.